हेलो एवरीवन, आज हम समझेंगे 1924 और 1927 के बीच में क्या हुआ था। हम पिछले वीडियोस में बात कर चुके हैं चौरी चौरा मूवमेंट तक। आज हम समझेंगे चौरी चौरा मूवमेंट वापस क्यों लिया गया गांधी जी ने, और गांधी जी के मेथड पे क्वेश्चनिंग होता है, और इसी फेज में Congress में आइडियोलॉजी क्लैश होती है, और इसी का फ़ायदा उठाते हुए revolutionary activities इस बीच में इमर्ज होती है जो वैक्यूम को फिल करती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं 1924 और 1926 के बीच में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट मूवमेंट्स थे। Situation after non cooperation movement, जो एनसीएम था 1922 में ख़त्म हो चुका था। चौरी चौरा मूवमेंट जो गोरखपुर में हुआ था 4 फरवरी को, उसी के बिहाफ पे बारदोली रेजोल्यूशन हुआ था। गांधी जी ने उस मूवमेंट को वापस लिया। तो उस फेज में आफ्टर उसके बाद रिएक्शन क्या होता है, उस समय जो फेमाइन चल रहा था, वर्ल्ड वॉर वन के बाद प्रॉब्लम थी, जो भूखमरी हंगर इतना स्प्रेड हो चुका था थ्रू आउट कंट्री, उसमें जो एनर्जीज थी पीपल्स की, ब्रिटिश के एंगर, ब्रिटिश के अगेंस्ट जो एंगर एरप्ट हो रहा था, उसको चैनलाइज कैसे करना, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन था। जैसे एनर्जी थी लीडर्स की, फार्मर्स की, वर्कर्स की, वुमेन की, स्टूडेंट्स की, ये सब हो रहा है ब्रिटिश के अगेंस्ट, उनको चैनलाइज कैसे करना है, कैसे यूटिलाइज करना है। नेक्स्ट इश्यू आ रहा था हमारा जो आईएनसी है और वेरियस अदर एक्टिविटीज़ है, पार्टीज़ है, उनका क्या फ्यूचर स्टैटिक्स है, फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। नेक्स्ट है आईएनसी चैलेंजेस आएंगे इसी फेज में। 1924 से 1927-28 तक आईएनसी के सामने चैलेंजेस आने लगेंगे कि हमें अब क्या करना है। नेक्स्ट आएगा गांधीयन मेथड की आइडियोलॉजीज प्रॉब्लम क्रिएट करने लगेगी, बहुत सारे लीडर उनसे एग्री नहीं होंगे, बहुत सारे उनसे लीडर डिसएग्री होके दूसरी, दूसरा काम करना चाहते हैं। जैसे कि हम देखेंगे प्रो चेंजर और स्वराजिस्ट में क्लास ऑफ आइडियोलॉजीज, ये Pro Changers और No changers. Pro Changers basically वो हैं जो गांधी जी के मेथड के अगेंस्ट थे और वो पार्टिसिपेट करना चाहते थे जो इलेक्शन होने वाला है लेजिस्लेटिव असेंबली का, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली का, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कराएगी 1926 में। और No Changers वो है जो गांधी जी के विचार को मानते हुए कंस्ट्रक्टिव वर्क करना चाहती थी बैकग्राउंड में। तो स्वराजिस्ट बेसिकली मोतीलाल नेहरू थे, सी आर दास, अजमल खान, सुभाष चंद्र बोस, विठल भाई पटेल, एन सी केलकर। विठल भाई पटेल वह हैं जो 1925 या 26 में स्पीकर बन के आएंगे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली की पहली बार। और नो चेंजर बेसिकली वो है राजेंद्र प्रसाद, एम ए अंसारी, वल्लभ भाई पटेल, राजगोपालाचारी। ये लीडर गांधी जी की आइडियोलॉजी को फॉलो कर रहे थे, जो गांधी जी का मेथड था, और ये क्वेश्चन कर रहे थे गांधी जी के मेथड को, इसीलिए ये प्रो चेंजर कहलाते हैं और पार्टिसिपेट करना चाहते हैं नेशनल जो लेजिस्लेटिव काउंसिल की इलेक्शन में, उसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं और ये सीट भी जीत के आएंगे। फिर दिसंबर का रेजोल्यूशन होता है गया में, उसमें Congress का दोनों में जो लीडर्स थे उनमें वोटिंग होती है और जो प्रो चेंजर्स थे इनके खिलाफ पास हो जाता है कि इनको सहमति नहीं मिलती है पार्टिसिपेट करने के लिए इलेक्शन में। लेकिन उस समय गांधी जी की अरेस्ट हो गई थी फिर नाइनटीन दस फरवरी को 1922 गांधी जी के अरेस्ट हो गए थे। क्यों अरेस्ट हुए थे? क्योंकि सिडिशन केस उनके ऊपर लगा था तीन केसेस में। वो ब्रिटिश जो रीडिंग था उस समय गवर्नर जनरल, उनके ऊपर, उनके उसके अगेंस्ट सिडिशन का केस लगता है क्योंकि यंग इंडिया में गांधी जी ने उसके खिलाफ लिखा था कि वो जो अली ब्रदर्स है उनको इसका इंटेंशन क्लियर नहीं था, वो क्यों अरेस्ट किया गया था। तीन सिडिशन उनके ऊपर लगे गांधी जी के ऊपर, जो 1924 में वो छूट जाते हैं हेल्थ ग्राउंड के इशू पे। हम समझेंगे स्टैंड ऑफ स्वराज, स्वराजिस्ट क्या था, स्वराजिस्ट का स्टैंड क्या था, वो क्यों अपने बात को मोटो लेके रेस कर रहे थे इशू कि वो क्या करेंगे। कह रहे थे कि हम कंट्रीब्यूट करेंगे नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को through legislative means, through legally officially अगर हम चले जाएंगे तो कंट्रीब्यूट करेंगे, पॉलिटिकली वैक्यूम को फिल करेंगे। जैसा कि अभी फेज आ गया, लीडरलेस हमारा मूवमेंट हो गया 1924 से 1928 के 27 तक बीच में कोई लीडर उतना इमर्जिंग नहीं था, उतना काम दिख नहीं रहा था, तो वैक्यूम को फिल करने की बात कर रहे थे जो स्वराजिस्ट थे। Can take measure for Indian welfare, जो इंडियन उनके लिए काम कर सकते हैं। Obstruct legally illegal act rules against Indian, defeat of public safety bill. Public safety bill ये था कि जो इंडियन इंडियन के खिलाफ क्रुएल्टी से इशू लेके आएगा, जो उनसे बिना, बिना किसी बात के बिना प्रूफ के अरेस्ट कर लिया जाएगा, उसके खिलाफ ये डिफीट किया उन्होंने, जो लीडर पार्टिसिपेट किए थे इलेक्शन में। डिपोर्ट इलीगल फॉरेनर्स, जो फॉरेनर आए थे बाहर से उनको इलीगल उस बिल को भी ये इशू रेस करते हैं। Agitated powerful speech, powerful speech देते हैं और मोटिवेट करते हैं यंगर्स को कि हमारे नेशनल मूवमेंट में पार्टिसिपेट करें। हम नेक्स्ट समझेंगे views of no changers. No changer basically वो थे गांधी जी के फॉलोअर्स। इनका क्या व्यूज था? ये limitation through legislative means to obstruct. इनका कहना था कि जो Pro Changers हैं वो लेजिस्लेशन, उनकी लिमिटेशन है, वो लेजिस्लेशन के थ्रू, लेजिस्लेशन के थ्रू ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनकी लिमिटेशन है। ब्रिटिश नंबर ऑफ ज़्यादा है उनके सेंट्रल लेजिस्लेचर में, तो वो जो चाहेंगे वैसा ही होगा, ये एक लिमिट तक उनको रोक सकते हैं। Political influence perks and privilege of power and office, अगर इनको एक बार लत लग गई उस ऑफिस की, उस पावर की जो Pro Changers है, तो ये मिसयूज़ भी कर सकते हैं और करप्शन के मोटो में भी जा सकते हैं। डिवीज़न अमंग स्वराजिस्ट, जो स्वराजिस्ट थे जो चुन के गए थे उनमें भी डिवीज़न आ गया, उनमें दो कैटेगरी बढ़ गई, रिस्पॉन्सिविस्ट और नॉन रिस्पॉन्सिविस्ट। ये डिवीज़न इसलिए होता है, रिस्पॉन्सिविस्ट बेसिकली मदन मोहन मालवीय, एन सी केलकर, लाला लाजपत राय। नॉन रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिविस्ट थे हमें नेहरू, मोतीलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू। ये इनमें इशू आ गया क्योंकि टिकट को लेके इशू आ गया था। कुछ टिकट, कुछ चाहते थे कि हमारा आदमी रिप्रेजेंट करे, कुछ चाहते थे हमारा आदमी रिप्रेजेंट करे, तो ये फिर पार्टिसिपेट नहीं किए गवर्नमेंट की स्कीम्स में और बाइकआउट कर दिए इलेक्शन और फिर वहाँ से हट गया। तो ये आ गया रिस्पॉन्सिबिस्ट में, नॉन रिस्पॉन्सिबिस्ट में। 1925 में आके सी आर दास की डेथ हो जाती है और फिर स्वराजिस्ट का जो लीडरलेस मूवमेंट हो जाता है।
इसी बीच में स्टार्ट होती है revolutionary activities. इसी फेज में हम समझेंगे गांधी जी का मेथड क्या था जिसके अगेंस्ट भगत सिंह रेज करते हैं अपनी, फिर revolutionary activities सोशलिस्ट इस फेज में इमर्ज हो रहे थे, कम्युनिस्ट इस फेज में इमर्ज हो रहे थे। जैसे कि spreading of socialist and Marxist idea due to Soviet revolt 1917 में जो रशियन में सोवियत रिवॉल्ट चल रहा था उससे भी स्प्रेड होता है। कम्युनिज्म और सोशलिज्म Congress के आइडियोलॉजीज जो लीडर थे उनको भी इन्फ्लुएंस कर रहा था। नॉन वायलेंस जो मेथड था गांधी जी का, यंगस्टर को पसंद नहीं आ रहा था कि उससे कुछ रिजल्ट नहीं हासिल हो रहा था, क्योंकि चौरी चौरा मूवमेंट को बारदोली रेजोल्यूशन से वापस लेके विड्रॉन करके नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को यंगस्टर का जो वॉइस है वो गांधी जी को सपोर्ट नहीं किया। Not attracted to parliamentary work, various revolutionary activities थे कि पार्लियामेंट्री वर्क से अभी स्वराजिस्ट हो गए हैं, उनसे कुछ रिजल्ट नहीं मिल पा रहा, कुछ यूजफुल नहीं हो रहा है, इसीलिए वो इस अपने नोवेल बुक आर्टिकल से जो यंग थे उनको इंथुजियाज्म स्प्रेड करते थे, उनको मोटिवेट करते थे। जैसे सचिन सन्याल बंदी जीवन से स्प्रेड उनको लिखे थे, शरदचंद्र चटर्जी ये भी अपना नोवेल और बुक स्टार्ट किए थे हेल्प करने के लिए। Activities of revolutionary communist party आप बताया 1920 में ताशकंद में 1920 में फॉर्म हुई थी। लीडर थे एम एन रॉय, अबानी मुखर्जी, सफ़ीक एन आचार्य, ये लीडर थे कम्युनिस्ट ऑफ इंडिया बनाने के लिए। इसी के फेज में Bolshevik कॉन्स्पिरेसी होती है। बेसिकली Bolshevik conspiracy कानपुर में होती है 1924 में। एक ब्रिटिश का एलिगेशन था कि कानपुर में ये ब्रिटिश थ्रोन को हटाना चाहते हैं। इसमें थ्री, तीन ब्रिटिशर भी शामिल थे, थ्री इंग्लिशमैन भी शामिल थे। लीडर्स इसके नलिनी गुप्ता, एस ए दंगे, मुजफ्फर अहमद, शौकत अली उस्मानी। हिंदुस्तान एच आर ए, ये था एक एच आर ए ग्रुप बना था जो यूएसए के तर्ज पे इंडियन स्टेट बनाना चाहता था, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ इंडिया बनाना चाहता था, फेडरल रिपब्लिक। Kakori रॉबरी होती है जो लखनऊ में है 1925 में, उनके कैश ट्रेन जाती हुई अशफाकुल्ला, रोशन सिंह, ये सब ट्रेन लूट लेते हैं, उनके गन लूट लेते हैं basically to fund revolutionary activities. अब समझेंगे पंजाब नौजवान सभा। पंजाब नौजवान सभा भगत सिंह के द्वारा फॉर्म की गई थी इंडिविजुअल हीरोइक एक्शन के लिए, revolutionary activities के लिए, अपना वायलेंस के थ्रू। इसी की तर्ज पर लाहौर कॉन्स्पिरेसी होती है। लाहौर कॉन्स्पिरेसी उसको बोलते हैं कि जब साइमन आए थे 1928 में तो लाला लाजपत राय की डेथ हो गई थी, ब्रिटिश के, जो ब्रिटिश का लाठी चार्ज कराया था उनकी डेथ हो गई थी, तो उसी का रिवेंज लेने के लेके भगत सिंह एक जो सॉन्डर्स था, जॉन सॉन्डर्स, उसको मार देते हैं। ऑल्दो जॉन सॉन्डर्स उसका मेन कॉज नहीं है, जेम्स स्कॉट को मारने जाते हैं, लेकिन जॉन सॉन्डर को मार देते हैं। इसी के फेज में भगत सिंह के बारे में नेक्स्ट स्लाइड्स में समझेंगे और डिटेल में समझेंगे 23 इयर्स में ही इनको फांसी का सजा क्यों मिली। Thank you.